सॉल्व करेंगे यूपी टीजीटी 2013 का। कुछ व्यूअर ने बोला कि मैं छोटे छोटे क्वेश्चन डालती थी, शॉर्ट्स शॉर्ट्स डालती थी, तो कुछ व्यूअर ने बोला कि आप थोड़े से और अधिक क्वेश्चन सॉल्व करवाइए तो वो ज़्यादा उन लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। तो इसलिए मैं एक पेपर सोचा कि एक पेपर सॉल्व करके देखती हूँ कैसा इसका व्यू जाते हैं और कैसा लगता है आप लोगों को। तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा कि ये कैसा लग रहा है आप लोगों को। ये जो ज़्यादा पेपर एक ग्रुप ऑफ क्वेश्चन सॉल्व कराना चाहिए या कि एक एक क्वेश्चन आप लोगों को ज़्यादा बेहतर लग रहा है, तो वो ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। आज हम लोग सॉल्व करेंगे यूपी टीजीटी 2013 का एक पेपर। पहला क्वेश्चन है, ब्लैक पगोडा कहा जाता है, ब्लैक पगोडा किसे कहा जाता है पूछा गया है। ऑप्शन नंबर एक एलिफेंटा, ऑप्शन दो खजुराहो, ऑप्शन थ्री अजंता और ऑप्शन फोर कोणार्क। तो जैसा कि आंसर इसमें दिया भी हुआ है, कोणार्क, कोणार्क मंदिर को ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। और जो कोणार्क मंदिर है वो दस रुपए के नोट पर भी छपा हुआ है, आप लोगों ने देखा होगा। बाकी जो बचता है इसमें और क्या क्या और क्या क्या है ऑप्शन में हम देखते हैं। तो एलिफेंटा है, एलिफेंटा किसने बनवाया था? एलिफेंटा किसने बनवाया था? राष्ट्रकूट के सामंत शिलाहारों ने एलिफेंटा गुफा को बनवाया था। और इस बार प्रश्न आया था, एलिफेंटा की स्थिति पूछी गई थी, अभी 2021 के पेपर की बात है, उसमें पूछा गया था कि एलिफेंटा की स्थिति पूछी गई थी, तो वहाँ पे रायगढ़ को सही कराया गया था। अब उन्होंने क्या जान के सही करा वो तो वही जाने, लेकिन रायगढ़ को सही कराया गया था। जो तीस तीसरा ऑप्शन है अजंता। अजंता का जो अजंता है, अजंता जो हमारी है, अजंता के बारे में ये कि यहाँ के जो गुफाओं का निर्माण हुआ है ज़्यादातर वाकाटक शासक, वाकाटक के काल के अंतर्गत हुआ है, और जो चित्रों का निर्माण हुआ है वो गुप्त शासन के अंतर्गत अधिक हुआ है। और जो खजुराहो, खजुराहो भी है ऑप्शन में, खजुराहो, खजुराहो के बारे में जब हम देखते हैं, खजुराहो जो है वो भी एमपी में स्थित है और वहाँ का जो प्रमुख मंदिर है कंदरिया महादेव मंदिर। आगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामसूत्र के रचयिता कौन है? कामसूत्र के रचयिता कौन है? तो कामसूत्र के जो रचयिता हैं वो, कामसूत्र के रचयिता कौन है? कामसूत्र के रचयिता हैं वात्स्यायन। वात्स्यायन है कामसूत्र के रचयिता। और कामसूत्र की टीका जो की थी वो यशोधर पंडित ने की थी, ग्यारहवीं सदी में की थी। कामसूत्र की जो टीका की थी वो यशोधर पंडित ने की थी, ग्यारहवीं सदी में की थी और जयमंगला नाम से की थी।
National gallery of modern art स्थित है, तो ये हो जाएगा नई दिल्ली में स्थित है national gallery of modern art. Jnanpith पुरस्कार किससे संबंधित है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य से संबंधित है। पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा कांस्य मूर्तियां भी निर्मित की गई? तो आंसर हो जाएगा सोमनाथ होर के द्वारा कांस्य मूर्तियां निर्मित की गई थी। इनका डीओबी था उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस में ये पैदा हुए थे सोमनाथ होर। गगनेंद्र नाथ टैगोर हैं, गगनेंद्र नाथ टैगोर ऑप्शन में है, डीओबी इनकी अठारह सौ सड़सठ। शांति दवे उन्नीस सौ इकतीस में पैदा हुए थे और राम कुमार उन्नीस सौ चौबीस में पैदा हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच टी एम एल इंगित करता है, तो एच टी एम एल जो है वो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इंगित करता है। H T M L hyper text, H T M L जो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज को इंगित करता है। ऑफसेट कलर प्रिंटिंग में चार कलर होते हैं, कौन कौन से होते हैं? C M Y K, cyan, magenta, yellow, black. Next जो क्वेश्चन है वो राजा रवि वर्मा के बारे में है। तोहरा में बसे राजा हमारे परानावा हो, रात दिन रहे बस राजा पे धिया नावा हो। जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता है तब तक राजा रवि वर्मा को पढ़ते रहिए। और एक भी मतलब इनका जो है एक भी पॉइंट, जैसे अभी मैंने एक गाना गया, तोहरा में बसे राजा हमारे परानावा हो, तो राजा रवि वर्मा को बिल्कुल बसा लीजिए अपने दिमाग में, मतलब एकदम अच्छे से याद कर लीजिए राजा रवि वर्मा को, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम हो इनसे एक दो क्वेश्चन जरूर आते हैं। राजा रवि वर्मा की मृत्यु किस वर्ष हुई थी, क्वेश्चन पूछा गया है। राजा रवि वर्मा की मृत्यु कब हुई थी? आंसर होगा उन्नीस सौ छह में इनकी मृत्यु हुई थी। राजा रवि वर्मा का आ गया क्वेश्चन, तो इनके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। अब राजा रवि वर्मा आ ही गए हैं तो इनके बारे में इनको ऐसे नहीं छोड़ा जा सकता है। राजा रवि वर्मा को, इनके बारे में हम लोग इनकी डेथ तो हम लोग जान गए कि राजा रवि वर्मा के बारे में, राजा रवि वर्मा की मृत्यु कब हुई थी, तो उन्नीस सौ छह में हुई थी। थोड़ा सा देख लेते हैं राजा रवि वर्मा के बारे में। राजा रवि वर्मा का जो जन्म हुआ था अठारह सौ अड़तालीस में हुआ था, केरल के किलिमानूर में इनका जन्म हुआ था अठारह सौ अड़तालीस में। एकदम बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे राजा रवि वर्मा से, लेकिन थोड़ा बहुत ज़रूर जान लेंगे। अब आ ही गया है नाम इनका तो।
इनके जो प्रारंभिक जो इनकी जो शिक्षा हुई थी थियोडोर जेनसन से, इन्होंने तैल रंगों की शिक्षा ली थी, जो कि एक डच चित्रकार थे थियो, थियोडोर जेनसन। और आलमगिरी नायडू और रामास्वामी नायडू से भी इन्होंने शिक्षा ली थी। एक इनके बारे में और ये जो तैल, तैल मा-, तैल माध्यम के अग्रदूत के रूप में जाने जाते हैं। सबसे पहले भारत में जो तैल माध्यम इन, इन्हीं के चित्रों को तैलीकृत किया गया था, ऐसे प्रश्न भी आ चुके हैं, मतलब क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। इन्होंने इनको जो ऑनर ऑफ बंगाल की उपाधि दी गई थी वो अठारह सौ छाछठ में इनको ऑनर ऑफ बंगाल की उपाधि दी गई थी। किसको? राजा रवि वर्मा को। हम लोग राजा रवि वर्मा के बारे में पढ़ रहे हैं, राजा रवि वर्मा के बारे में थोड़ा सा जान रहे हैं। पेपर तो 2013 का है। 1888 में इन्होंने ऊटक मंड प्रवास के समय इन्होंने चित्र बनाए थे, कोई पौराणिक चित्र बनाए थे, जिनमें ऊटक मंड में, ऊटक मंड नामक स्थान में इन्होंने 1888 में ऊटक मंड में इन्होंने कितने चित्र बनाए थे? 14 चित्र बनाए थे। इन्होंने ऊटक मंड में कुल कितने चित्र बनाए थे? 14 चित्र बनाए थे ऊटक मंड में, ठीक है। राजा रवि वर्मा को 1891 में बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का उन्होंने उनको पुरस्कार मिला था। और 1904 में, 1906 में तो इनकी डेथ हो गई थी, ये प्रश्न आया हुआ है यहाँ पे। और 1904 में इनको केसरे हिंद की उपाधि दी गई थी। किसने दी थी? तो ब्रिटिश सरकार ने दी थी केसरे हिंद की उपाधि। 1905 में इन्होंने इन, ये गए थे मैसूर के राजा के आमंत्रण पर, वहाँ पर इन्होंने व्यक्ति चित्र, वन दृश्य और हाथियों के चित्र भी बनाए थे। 1906 में किलिमा अर्टिटेंगल में इनकी डेथ हुई, हो गई थी, ये तो हो ही गया। जया अप्पा, कुछ, कुछ लोगों ने इनकी आलोचना भी की है, जैसे कि जया अप्पा स्वामी ने कहा था इनको विक्टोरियन इंडियन, इनको जया अप्पा स्वामी ने, जो कि एक साहित्य, एक जो कि एक कला समीक्षक हैं जया अप्पा स्वामी, इन्होंने कहा था कि इन, इनको विक्टोरियन इंडियन कह के इनकी आलोचना की थी। ई वी हैवेल भी इनके आलोचक रहे हैं। इन्होंने कहा था कि ई वी हैवेल ने क्या कहा था राजा रवि वर्मा के बारे में, तो इन्होंने कहा था अत्यंत कल्पना प्रणव भारतीय काव्य तथा पौराणिक कथाओं के चित्रण में काव्यात्मक गुणों का अभाव तथा मूल भावना से हटने का आरोप। मतलब एकदम एक, एक अगर पॉइंट में देखा जाए तो काव्यात्मकता का इन्होंने अभाव इनके चित्रों पर ये लगाया था। ई वी हैवेल ने कहा था कि इनके चित्रों में काव्यात्मकता का अभाव देखने के लिए मिलता है। और जब जया अप्पा स्वामी ने क्या कहा था, विक्टोरियन इंडियन इनको कहकर पुकारा था।
और आनंद कुमार आनंद कुमार स्वामी ने भी इनकी आलोचना की थी। इन्होंने नाटकीयता, इन्होंने कहा था इनके चित्रों पर नाटकीय प्रभाव कुछ ऐसा कहा था। इनके कुछ चित्र देख लेते हैं इंपॉर्टेंट जो है। उषा अनिरुद्ध, शकुंतला, दुष्यंत, राम द्वारा समुद्र का मानभंग, सत्यवादी हरिश्चंद्र, कृष्ण व बलराम, मत्स्यगंधी, मत्स्यगंधा का चित्र आपके सिंघनपुर में भी मिलता है। दादा भाई नौरोजी, गरीबी, विराट का दरबार, गंगा अवतरण आदि इनके चित्र हैं। तो ये थे राजा रवि वर्मा। आगे प्रश्न हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विषयों को किसने पाश्चात्य शैली में चित्रित किया था? आंसर हो जाएगा अमृता शेरगिल। अमृता शेरगिल का जन्म हुआ था 1913 में। अमृता शेरगिल के बारे में भी थोड़ा देख देख लेते हैं। इन्होंने उदासीन नारी आकृतियाँ और तनावग्रस्त मुखाकृतियाँ बनाई हैं। विषाद इनके चित्रों में विषाद दिखाई देता है, ऐसा प्रश्न पूछा भी जा चुका है। इनका जन्म हुआ था हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में इनका जन्म हुआ था और इनके पिताजी का नाम था उमराव सिंह शेरगिल और माता का नाम मारिया अंतवानेत था, इनकी माता का नाम। और इनके बारे में क्या दिखाई देता है कि इन्होंने पर्वतों व कृशकाय तथा धसी आँखों वाले रिक्शा चालक व घर में झाड़ू लगाती हुई उनकी स्त्रियों को चित्रित किया है। और विषाद वाला तो पूछा भी जा चुका है, हम पहले भी बताए, मतलब एक बार और दोबारा भी बता दिए। इनको ये जो प्रभावित थी पॉल गॉगिन से प्रभावित थी, पाल सेजा से और वॉनगो से। पॉल गॉगिन से ये क्यों प्रभावित थी? पॉल गॉगिन की जो शैली थी आदिम सरलता, उनकी जो शैली दिखाई वो बाद में फिर वहाँ चले जाते हैं, अरे आदिवासी क्षेत्रों में चले जाते हैं पॉल गॉगिन, तो उनकी शैली में जो आदिम सरलता है वो उससे प्रभावित थी। पाल सेजा की गठनशीलता और सरलीकृत आकार, जैसे कि सेजा से ही आगे जाके घनवाद मतलब वगैरह का जो उसी की कला से एक माना जाता है, शुरुआत तो नहीं कहेंगे मगर फिर भी जो प्रारंभिक रूप है उनके जो उन्होंने क्या किया था, जो आकारों का सरलीकरण करना प्रारंभ कर दिया था सेजान ने। यूरोप की आधुनिक कला के पिता भी माने जाते हैं और वहाँ से शुरू भी हो जाती है आधुनिकता इनके चित्रों से, पाल सेजा से। वान गॉग की अभिव्यंजना अभिव्यंजना जो शक्ति के साथ वो मतलब इन सब चीज़ों से प्रभावित थी अमृता शेरगिल। इनके जो चित्र हैं कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। बाजार जाते ग्रामीण, पहाड़ी स्त्रियां, फलवाली, वधु श्रृंगार, विश्राम, आराम करती स्त्री, लेडीज इनक्लोजर, लेडीज इनक्लोजर नाम का एक चित्र है जो कि इनका अभी हाल ही में बिका था, दो हज़ार, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस में बिका था। लेडीज इनक्लोजर करके इनका चित्र है वो 2020 में बिका था, 2021 में बिका था। पर्वतीय पुरुष, पर्वतीय स्त्रियां, ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारी तो पूछा जा चुका है, वधु का श्रृंगार। और इनका एक न्यूड नामक चित्र भी है जो कि अभी जो उसका पेपर हुआ था हायर का, उसमें पूछा गया था। चलिए आगे देखते हैं क्या है।
और जो है मजूमदार हैं, क्षितिनाथ मजूमदार, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानवे में। यामिनी राय हैं, यामिनी राय का जन्म हुआ था अठारह सौ सत्तासी में। सुधीर रंजन खास्तगीर उन्नीस सौ सात। आगे देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। वॉल्ट डिज्नी किसके जनक हैं? वॉल्ट डिज्नी क्वेश्चन है, वॉल्ट डिज्नी किसके जनक है? तो एनिमेशन प्रक्रिया के जनक है कौन है? तो वॉल्ट डिज्नी है एनिमेशन प्रक्रिया के जनक। महेश मूर्ति रॉकट, महेश मूर्ति रॉकट मूर्ति कहाँ है? तो एलिफेंटा में। एलिफेंटा से एक और क्वेश्चन आया था, फिर से दोबारा क्वेश्चन पूछ लिया गया। बृहद भारतीय ग्रंथ बृहद बृहद संहिता के रचयिता कौन है? तो बृहद संहिता के रचयिता जो है वाराह मिहिर हो जाएंगे। बृहद संहिता के रचयिता वाराह मिहिर हो जाएंगे, ठीक है। बृहद संहिता वाराह मिहिर ने लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the descent of Ganges Gangavatarana नामक पत्थर पर कटी रिलीफ मूर्ति कहाँ है? महाबलीपुरम में है। रैम किसका संक्षिप्त रूप है? रैम जो है रैंडम एक्सेस मेमोरी का संक्षिप्त रूप है। रैंडम एक्सेस मेमोरी रैम का संक्षिप्त विस्तृत रूप है। रैम का संक्षिप्त रूप क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी है। अपने चित्रों में बिंदी का प्रयोग कौन कलाकार करता था? भारती खेर अपने चित्रों में बिंदी का प्रयोग करती थी। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ उनहत्तर में। अंजू डोडिया, अंजू डोडिया जो है ऑप्शन में है अंजू डोडिया, अंजू डोडिया का जन्म हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में। और रियाज कोमू जो है, रियाज कोमू जो है ये पैदा हुए थे उन्नीस सौ छियासी में, जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से संबंधित रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक जो पुस्तक है वो स्टुअर्ट पिगाट ने लिखी थी। प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक स्टुअर्ट पिगाट ने लिखी थी उन्नीस सौ पचास में इन्होंने यह पुस्तक लिखी थी। इनकी एक और पुस्तक है जो कि the down of civilisation है, वो भी पिगाट, पिगाट ने ही लिखी थी। डब्ल्यू एंडरसन, डब्ल्यू एंडरसन जो है वो क्यों प्रसिद्ध है? तो डब्ल्यू एंडरसन, डब्ल्यू एंडरसन जो है उन्होंने सिंघनपुर की खोज की थी उन्नीस सौ दस में की थी कि सिंघनपुर की खोज। एक और है डी एच गार्डन, एक मिनट, डी एच गार्डन जो है, डी एच गार्डन की भी एक पुस्तक है the rock painting of Mahadev hills, जो कि डी एच गार्डन ने लिखी थी। अगला जो क्वेश्चन है, भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास प्रारंभ होता है। भारतीय आधुनिक चित्रकला का जो इतिहास है वो बंगाल स्कूल से प्रारंभ होता है। बंगाल स्कूल के बारे में थोड़ी सी हम जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पे आ ही गया है बंगाल स्कूल। तो जो बंगाल से बंगाल स्कूल है हम्म। बंगाल शैली के, बंगाल स्कूल के ये बात एक ही है। तो बंगाल शैली जो है उसकी जो पूरा समय माना जाता है बंगाल स्कूल का, बंगाल शैली का ये अट्ठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ बीस तक का जो समय काल रहता है वो बंगाल शैली के नाम से या बंगाल स्कूल के नाम से उसमें प्रभाव मतलब अच्छे तरीके से रही है। वो जो समय काल माना जाता है ये इतना ही माना जाता है अट्ठारह सौ पंचानवे से उन्नीस सौ बीस तक। लेकिन इसका जो चरम है वो उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ बीस तक माना जाता है। बंगाल शैली का जो माध्यम अधिकतर कलाकारों का रहा है वॉश रहा है। वॉश शैली के लिए जानी जाती है रंग योजना, धूमिल रंग योजना के लिए जानी जाती है बंगाल शैली। बंगाल शैली के अंतर्गत जो कलाकार थे वो कहाँ कहाँ पे इन्होंने बंगाल स्कूल का प्रचार प्रसार किया था, बंगाल स्कूल के कलाकारों ने, वो हम देख लेते हैं। तो नंदलाल बसु ने जो है शांति निकेतन में ही, नंदलाल बसु ने शांति निकेतन में ही कार्यभार संभाला, वहीं पर प्रचार प्रसार जो भी करना था किया। क्षितिनाथ मजूमदार इलाहाबाद भेजे गए। इलाहाबाद, इलाहाबाद में जो क्षितिनाथ मजूमदार है वो 1942 से 1964 तक लगभग 22 वर्षों तक काम किए और बंगाल शैली को इन्होंने बढ़ावा दिया था। उसके बाद आते हैं एक मुकुल चंद्र डे। मुकुल चंद्र डे हुए हो गए, शारदा उकील बंधु हो गए, शारदा चरण उकील, वारदा चरण उकील, रानौदा, इन सभी ने दिल्ली में ही काम किया है। वही Mukul Chandra Dey my first etching वाले। शैलेंद्रनाथ डे ने राजस्थान में प्रचार प्रसार किया। असित कुमार हल्दर ने कहाँ किया था? लखनऊ में। लखनऊ में ये 25 से 45 तक रहे थे और इन्होंने लखनऊ में बंगाल शैली, बंगाल स्कूल का प्रचार प्रसार किया। नागहट श्रीलंका चले गए। देवी प्रसाद राय चौधरी को मद्रास भेजा गया। कब भेजा गया? उन्नीस सौ उनतीस में भेजा गया मद्रास। देवी प्रसाद देवी प्रसाद राय चौधरी को उन्नीस सौ उनतीस में मद्रास भेजा गया। रविशंकर रावल को कहाँ भेजा गया? भेजा गया था गुजरात। के वेंकटप्पा को कर्नाटक या मैसूर में उनकी नियुक्ति की गई थी। समरेंद्रनाथ गुप्त को लाहौर में। ये तो कुछ थे, कुछ कलाकार थे जिन्होंने बंगाल बंगाल स्कूल को, बंगाल शैली को प्रचार, प्रचारित और प्रसारित करने का कार्य किया था। आगे देखते हैं क्या है क्वेश्चन में। विज्ञापन में कैंपेन शब्द आया है, तो विज्ञापन में जो कैंपेन शब्द आया है, कैंपेन शब्द है वो मिलिट्री से आया है। विज्ञापन में कैंपेन शब्द मिलिट्री से आया है। मूवेबल टाइप का आविष्कार कब हुआ था? तो मूवेबल टाइप का जो आविष्कार है वो 1450 एडी में हुआ था। मूवेबल किसका हुआ था? मूवेबल टाइप का आविष्कार। आगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण कलाकार के बारे में मतलब क्वेश्चन है जो रव, लखनऊ के रविंद्रालय पर बना म्यूरल किस कलाकार का है? तो ये हो जाएगा के जी सुब्रमण्यम का। और के जी सुब्रमण्यम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट कलाकार हैं, इनके बारे में भी प्रश्न अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो थोड़ा सा इनके बारे में भी हम देखेंगे। के जी सुब्रमण्यम का पूरा नाम था कलपति गणपति सुब्रमण्यम, क्योंकि जो इस तरह के प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं कि पूरा नाम क्या है, जैसे कि कृष्ण केसीएस पन्निकर का पूछा गया था पूरा नाम डीएसएसबी के पेपर में, फिर अभी टीजीटी पीजीटी के पेपर में आर के लक्ष्मण का पूछा गया था। तो कभी कोई आए जैसे कोई कलाकार तो ज़रूर एक प्रश्न आ जा, मन में आ जाता है कि इनका पूरा नाम क्या था। तो इनका नाम था के जी सुब्रमण्यम का कलपति गणपति सुब्रमण्यम। तो के जी सुब्रमण्यम के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि जो के जी सुब्रमण्यम के जो गुरु रहे हैं वो इन्होंने कई सारे लोगों के मतलब विनोद बिहारी मुखर्जी, नंदलाल बोस और रामकिंकर बैज के सानिध्य में जो है अपना कला अध्ययन कर, कर सीखा था। और जो इनके बारे में और इनके चित्र है, उनका जो चित्र है मुर्गा बेचने वाला चित्र है इनका। और के जी सुब्रमण्यम जो है अपने चित्रों में चिकने धरातल पर सुलेपी का प्रयोग करते थे और विविध टेक्सचर उत्पन्न करने के लिए रेत, बालू, संगमरमर का चूर्ण आदि का भी इन्होंने प्रयोग किया है अपने चित्रों में। और चमक के लिए ये रासायनिकों का भी प्रयोग करते थे, प्लाईवुड, माचिस और उसकी तीलियों का प्रयोग करते थे। जो के जी सुब्रमण्यम है इन्होंने 1980 के आसपास कुछ ग्लास पेंटिंग का भी काम किया था, जिसको शीशे पर चित्र के ग्लास पेंटिंग कहिए, और तंजोर शैली में, तंजोर शैली जो है ग्लास पेंटिंग के लिए जानी जाती है। तो लगभग लगभग 20 क्वेश्चन हम कर चुके हैं। तो ये जो है एक पार्ट था जिसमें हम लोगों ने 20 क्वेश्चन देखा। अब नेक्स्ट पार्ट में हम और भी जो उसके काफ़ी है, एक सौ पच्चीस क्वेश्चन होंगे लगभग लगभग। तो 20 क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया। फिर ये तो पार्ट में बनाऊंगी इसको थोड़ा सा, क्योंकि हम तो लोग थोड़ा सा डीप भी जा रहे हैं और भी प्रश्नों को देख ले रहे हैं, तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा। पर बने रहिए आप लोग मेरे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नहीं किए हो तो, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। Thank you, keep watching and sharing.